Welcome to LearningTube channel. आज एनटीपीसी का नौवां सीरीज है, इससे पहले आठ सीरीज कंप्लीट हो चुका है। जो लोग प्रैक्टिस नहीं कर पाए वो लोग चैनल के प्लेलिस्ट से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो देखते हैं आज के सेशन का क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, तीन जीन्स एक हज़ार रुपये में बेची गई, इनमें से एक सेल के छूट के अनुसार एक पतलून मुफ्त दी गई, तो छूट का कुल प्रतिशत कितना है, यानी छूट प्रतिशत कितना है। तो आपको जो छूट मिल रहा है वो एक कमीज छूट मिल रहा है, सॉरी एक पतलून छूट मिल रहा है, कितना पे, तीन पतलून पे। तो एक पतलून छूट मिल रहा है तीन पतलून पे, पे तो परसेंटेज निकालने के लिए सौ से गुना कर देंगे, यानी तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट छूट मिल रहा है, यानी इसका जो आंसर होगा वो तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल, बारह अठारह इक्कीस अट्ठाईस का एलसीएम क्या होगा। तो देखिए, एक तो बेसिक तरीका है कि आप बारह अठारह इक्कीस और अट्ठाईस का एलसीएम ले लें। दूसरा तरीका कि अगर हम बारह अठारह इक्कीस अट्ठाईस का एलसीएम लेंगे तो यानी ये सब ऑप्शन उससे कटना चाहिए, यानी एलसीएम जो इस सबसे कटना चाहिए। अगर चौरासी का बात करें तो ये अठारह से नहीं कट पाएगा, तो यानी ये एलसीएम नहीं हो सकता। अगर एक सौ अट्ठाईस का बात करें ये बारह से नहीं कटेगा, तो यानी ये एलसीएम नहीं हो सकता। दो सौ चौवन यानी ये सब में तीन का मल्टीपल दिख रहा है, यानी बारह अठारह इक्कीस और अट्ठाईस में तीन का मल्टीपल दिख रहा है, तो ऑप्शन भी तो तीन, यानी एलसीएम भी तो तीन का मल्टीपल होना चाहिए। लेकिन ऑप्शन नंबर सी पाँच दो सात चार ग्यारह, यानी ये तीन का मल्टीपल नहीं है ग्यारह, तो इसका मतलब ये भी एलसीएम नहीं हो सकता, जो इसका एलसीएम होगा वो बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, दो रेखाओं के समीकरण y बराबर एक्स प्लस बाईस है, वो यहाँ पे y बराबर टू एक्स प्लस दस है, तो y का मान कितना होगा। देखिए ये जो x plus बाईस है ये y का भी, ये y का मान है और टू एक्स प्लस दस भी y का मान है। जब ये दोनों y का मान है तो इसका मतलब दोनों बराबर होगा, क्योंकि दोनों तो y का ही मान है। अगर हम x को उधर ले तो टू एक्स में से x जाएगा तो केवल x बचेगा, ये दस इधर आएगा तो बाईस में से दस जाएगा तो बारह बच जाएगा, यानी x बराबर बारह आ गया। चलिए तो जिसका आंसर होगा, सॉरी एक्स वाई का मान पूछा जा रहा है तो x बराबर बारह आ गया, तो y का मान पूछा जा रहा है तो y बराबर यहाँ पे क्या है x plus बाईस, किसी भी एक इक्वेशन से निकाल सकते हैं, यानी बारह प्लस बाईस कितना हो जाएगा चौंतीस हो जाएगा, यानी इसका जो आंसर होगा वो चौंतीस होगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, टेन थीटा बराबर पाँच बट्टा बारह दिया गया है, तो टेन थीटा क्या होता है पी बाई बी, यानी इसका मतलब पाँच पी हो जाएगा और बारह बी हो जाएगा। तो हम लोग को पता है पाँच बारह तेरह का ट्रिपलेट होता है, सात चौबीस पच्चीस का, आठ पंद्रह सत्रह का, तीन चार पाँच का, ये सब ट्रिपलेट है। अगर तीन चार कहीं देखे तो तीसरा भुजा जो होगा वो पाँच होगा, अगर पाँच बारह देखे तो इसका मतलब तीसरा भुजा जो होगा वो तेरह हो जाएगा। या फिर कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर उससे भी निकाल सकते हैं। तो हाइपोटेनियस कर्ण जो है वो तेरह पता चल गया। तो क्या चीज़ निकालना है, कॉस थीटा। तो कॉस थीटा बराबर क्या होता है, B by H plus sine theta. Sine theta बराबर क्या होता है, पी बाई एच प्लस, और tan theta into cot theta, tan theta into cot theta क्या होता है, एक हो जाता है। टेन थीटा और इंटू कॉट थीटा क्या होता है, एक हो जाता है। तो अगर हम बी बाई एच करेंगे तो बी के बदले में बारह बटा तेरह यहाँ पे हो जाएगा, और पी बाई एच करेंगे तो पाँच बटा तेरह प्लस वन, यानी इसका कैलकुलेशन करेंगे तो बारह पाँच सत्रह तेरह, तीस बटा तेरह, यानी इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, इन अंकों का रेंज क्या है। इससे पहले भी पद बता चुके हैं, परिसर, यानी परिसर को ही क्या बोला जाता है, रेंज बोला जाता है। तो जो रेंज होता है वो क्या होता है, मैक्सिमम माइनस मिनिमम, यानी मैक्सिमम मान माइनस मिनिमम मान। तो मैक्सिमम मान इसका कितना है, अट्ठाईस, अट्ठाईस से बड़ा कोई संख्या नहीं, यानी मैक्सिमम मान इसका अट्ठाईस है, और मिनिमम मान कितना है, ग्यारह, ग्यारह से छोटा कोई और है नहीं, ग्यारह है मिनिमम मान। तो अट्ठाईस माइनस ग्यारह कितना होता है, सत्रह, यानी इस संख्या का जो रेंज होगा वो सत्रह हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट सवाल पे, पचपन वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो एक्स वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी पचपन वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो एक्स के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो अगर हम इस विक्रय मूल्य को काट के नीचे लाएंगे, क्रय मूल्य और ये विक्रय मूल्य काट के नीचे ले आए तो एक्स यहाँ बचा और ये पचपन को काट कर उधर ले जाए तो नीचे चला जाएगा एक्स बटा पचपन। तो इसका मतलब क्या हो गया कि अगर क्रय मूल्य एक्स रुपया है तो विक्रय मूल्य पचपन रुपया हो जाएगा। अब क्या बोला, यदि अर्जित लाभ दस परसेंट है, अगर एक्स रुपये में खरीदा और दस परसेंट लाभ पे बेचा, इसका मतलब एक सौ दस रुपये में बेचा, एक सौ दस परसेंट पे, और इस एक सौ दस परसेंट का जो वैल्यू है विक्रय मूल्य वो पचपन के बराबर है। तो पचपन से ये दो बार में, दो से ये पचास बार में, तो एक्स बराबर यहाँ पे क्या आ गया पचास, यानी वस्तु का जो एक्स का मान आएगा वो पचास आ गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जैसे नेक्स्ट सवाल, ऐप के पास नोटों की एक निश्चित संख्या है जिसका मूल वर्ग निम्नलिखित है, नौ गुना एक रुपया, यानी एक रुपया का उसके पास नौ नोट है तो टोटल नौ रुपया हो जाएगा। फिर पाँच गुना पाँच रुपया, यानी पाँच रुपया का पाँच नोट है तो टोटल पच्चीस रुपया हो जाएगा। फिर छः गुना दस रुपया, तो इसका मतलब दस रुपये का छः नोट है तो टोटल साठ रुपया हो जाएगा। सात गुना बीस रुपया, यानी सात नोट है बीस रुपये का तो टोटल एक सौ चालीस रुपया हो जाएगा।
उसके बाद आठ गुने पचास रुपये यानी आठ नोट है पचास रुपये का, तो टोटल आठ पंचे चालीस चार सौ हो जाएगा। और नौ गुना एक सौ रुपये यानी नौ नोट है एक सौ रुपये का, तो टोटल नौ सौ रुपया हो जाएगा। तो उसके पास टोटल कितना नोट रुपया होगा जोड़ लेंगे। अगर हम जोड़ते हैं तो नौ पाँच चौदह यानी इकाई स्थान पे चार आ रहा है और इकाई स्थान पे चार एक ही ऑप्शन सी में है, तो जो इसका आंसर होगा वो सी हो जाएगा। बाकी जोड़ेंगे भी तो पंद्रह सौ चौंतीस ही आएगा, लेकिन अगर हम केवल इकाई स्थान से ही आंसर एक मिल जा रहा है तो हम आगे सॉल्व ही नहीं करेंगे। नेक्स्ट आते हैं, यदि बारह परसेंट की दर से साधारण ब्याज प्रत्येक छः महीने के अंत में मूलधन में जोड़ी जाती है। देखिए सी आई और एस आई में क्या अंतर है, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज। साधारण ब्याज में क्या होता है, एस आई सिंपल इंटरेस्ट में मूलधन पर केवल ब्याज मिलता है, जो ब्याज मिलेगा वो केवल मूलधन पे मिलेगा। लेकिन सी आई में क्या होता है, जो ब्याज मिलता है वो किस पे मिलता है, मूलधन और ब्याज दोनों पे ब्याज मिलता है, यानी ब्याज पे भी ब्याज जो मिले वो चक्रवृद्धि ब्याज होता है। तो यहाँ जब हम छः महीने के अंत में मूलधन को जोड़ देंगे तो फिर हमें ब्याज पे भी ब्याज मिलने लगेगा। इसका मतलब ये सवाल जो है वो हम कह सकते हैं कि चक्रवृद्धि ब्याज का है, क्योंकि जब हम साधारण ब्याज में क्या कर रहे हैं, मूल मूलधन ब्याज को अगर हम मूलधन में ऐड कर रहे हैं तो वो चक्रवृद्धि ब्याज बन गया। अब बारह परसेंट के दर से एक ईयर का सी आई कितना होगा, जब दर को छमाही संयोजित किया गया। जब दर को छमाही संयोजित करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, दर को आधा कर देते हैं और समय को दोगुना कर देते हैं। अब ए परसेंट के दर से दो ईयर का जो सी आई निकालना रहता है हम लोग कैसे निकालते हैं, A plus A plus A गुने ए बटा सौ। ये कब, ए परसेंट के दर से दो ईयर का जब भी सी आई निकालना रहेगा तो हम लोग इस फार्मूला से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक बदले में क्या दिया गया है, यहाँ पे एक बदले में छः दिया गया है। छः परसेंट की दर से दो ईयर का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो छः प्लस छः प्लस छः गुने छः बटा सौ, तो यानी छः छः बारह पॉइंट थ्री सिक्स, यानी इसका जो प्रभावी दर आएगा वो बारह point three six, option number D हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, जैसे अगर कभी भी दो रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही हो तो आमने सामने का जो कोण होता है शीर्षाभिमुख कोण वो बराबर होता है, यानी ये एक्स डिग्री तो ये भी एक्स डिग्री हो जाएगा। तो यहाँ पे ये रेखा और ये रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है, तो अगर ये कोण बिरासी डिग्री तो ये कोण भी कितना हो जाएगा, बिरासी डिग्री। अगर यहाँ पे भी ये रेखा और ये रेखा एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है, अगर ये पैंतीस डिग्री तो ये भी कितना हो जाएगा, पैंतीस डिग्री। अगर ये जेड डिग्री तो ये भी कितना हो जाएगा, जेड डिग्री। और ये तीनों त्रिभुज के तीनों कोणों को मिलाकर एक सौ अस्सी डिग्री, इसका मतलब जेड प्लस बिरासी प्लस पैंतीस बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। तो यहाँ पे अगर इकाई स्थान से पता करें तो पाँच दो सात, और उधर जो सात अगर माइनस होगा दस में से तो तीन बचना चाहिए, यानी इकाई स्थान पे तीन आएगा, जो इसका आंसर होगा वो सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। वैसे सॉल्व भी करेंगे तो उतना ही आएगा, जेड प्लस एक सौ सत्रह बराबर एक सौ अस्सी, तो अगर एक सौ अस्सी में एक सौ सत्रह माइनस करेंगे तो सिक्सटी थ्री आ जाएगा इसका आंसर। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। एक खुदरा व्यापारी दो दर्जन आम खरीदा और तीन बटा दो दर्जन आम के क्रय मूल्य की दर से बेच दिया। इसका मतलब दो दर्जन का जो क्रय मूल्य होगा वो तीन बटा दो दर्जन के विक्रय मूल्य के बराबर हो जाएगा। ये कह सकते हैं ना, दो दर्जन आम खरीदा यानी दो दर्जन का जो क्रय मूल्य था वो तीन बटा दो दर्जन के विक्रय मूल्य के बराबर हो गया, तीन बटा दो दर्जन के क्रय मूल्य के दर पे बेच दिया। तो अगर हम इस विक्रय मूल्य को काट के नीचे ले जाएंगे तो क्रय मूल्य बटा जो विक्रय मूल्य आएगा वो कितना हो जाएगा, तीन बटा ये दो को काट के इधर लेंगे तो चार। इसका मतलब अगर क्रय मूल्य तीन रुपया तो विक्रय मूल्य चार रुपया, तो इस स्थिति में क्या होगा, लाभ होगा, क्योंकि विक्रय मूल्य ज़्यादा है। तो लाभ प्रतिशत निकालने के लिए क्या करते हैं, लाभ बटा क्रय मूल्य गुने सौ, चार रुपये तीन रुपये में खरीदे चार रुपये में बेचे तो एक रुपये का लाभ हुआ। क्रय मूल्य कितना, तीन पे गुना सौ, यानी तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री प्रतिशत का लाभ हुआ। नेक्स्ट आते हैं सी माइनस थ्री का होल क्यूब। तो ए माइनस बी का जो होल क्यूब होता है वो क्या होता है, A cube minus B cube minus three A B three A square B plus three A B square. तो ए क्यूब करेंगे तो यहाँ पे एक बदले में सी है तो सी का क्यूब माइनस बी क्यूब करेंगे तो सत्ताईस माइनस थ्री ए स्क्वायर मतलब सी स्क्वायर, यहाँ पे एक बदले में सी है और बी के बदले में तीन है, प्लस थ्री ए के बदले में सी और बी के बदले में तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा। बी स्क्वायर करना था यहाँ पे, तो सी क्यूब माइनस सत्ताईस माइनस नौ सी स्क्वायर प्लस सत्ताईस सी, तो ये माइनस सत्ताईस सी ये ऑप्शन नहीं होगा, ये भी ऑप्शन नहीं होगा और इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी सी क्यूब सत्ताईस माइनस में, एक मिनट, यहाँ पे नौ की जगह सत्ताईस होगा, यहाँ पे नौ नहीं होगा सत्ताईस होगा, तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नौ की जगह यहाँ पे सत्ताईस होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं, ए प्लस बी एक काम को छः दिन में करता है, ए अकेला उसी काम को बारह दिन में करता है, तो बी उस काम को कितना दिन में करेगा। अगर ए प्लस बी में से अगर हम ए को माइनस कर देंगे तो बी का आ जाएगा। तो और टाइम एंड वर्क में कैसे माइनस करते हैं, एक बट्टा छः माइनस एक बट्टा बारह, बारह एल सी एम, तो दो माइनस एक यानी एक बट्टा बारह आ रहा है, तो इसका मतलब जो बी करेगा वो बारह दिन में करेगा।
यहाँ पे एक्स बटा पाँच प्लस वाई बटा सात बराबर एक दिया गया और एक्स का मान दो दिया गया है, तो एक्स का मान दो रखेंगे तो दो बटा पाँच प्लस एक बटा सात बराबर एक, वाई बटा सात यहाँ पे दिया गया, तो वाई बटा सात बराबर क्या होगा, अगर ये दो बटा पाँच अगर उधर जाएगा तो एक माइनस दो बटा पाँच तो तीन बटा पाँच आ जाएगा, तो यहाँ से वाई बराबर क्या हो जाएगा, ये सात उधर मल्टीप्लाई होके इक्कीस बटा पाँच, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। निम्नलिखित यानी ये जो संख्या दिया गया इसका मध्य, बहुलक और माध्यिका निकालना है, ठीक है। तो माध्य बराबर क्या होता है, औसत, यानी हमें सबसे पहले औसत निकालना है, उसके बाद बहुलक निकालना है, यानी बहुलक किसको बोलते हैं, जिसकी बारंबारता सबसे ज़्यादा बार हो, यानी जिसकी बारंबारता ज़्यादा बार हो, जिसकी बारंबारता ज़्यादा हो, ठीक है। और माध्यिका कैसे निकालते हैं, माध्यिका सबको हम लोग क्या करते हैं, मतलब बढ़ते क्रम में सजा के, बढ़ते क्रम में सजा के बीच वाला संख्या निकालते हैं, यानी बढ़ते क्रम में सजा के बीच वाला संख्या जो होता है वो माध्यिका हो जाता है, ठीक है। तो हमें सबसे बहुलक निकालने में आसानी हो जाता है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि बहुलक निकाल लेते हैं इसका। तो बहुलक कितना आएगा, तीन का प्रयोग एक दो तीन चार बार किया गया है, तो यानी तीन का प्रयोग ज़्यादा बार किया गया, तो इसका मतलब इसका बहुलक तीन होगा और बहुलक को बीच में रखना है, तो बीच में तीन एक ही ऑप्शन डी में दिया गया है, तो हम बाकी चेक नहीं करेंगे, सीधा इसको डी ऑप्शन टिक आउट करके निकल जाएंगे। अगर तीन दो जगह देता तब हम माध्य भी निकालते और माध्यिका भी निकालते हैं, ठीक है। तो माध्यिका निकालने में भी हमको सुविधा होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, माध्यिका ही पहले निकाल लेते हैं। तो पहले माध्यिका निकालेंगे तो पहले बढ़ते क्रम अरेंज करेंगे, तो एक दो तीन चार, तो चार बार तीन दिया गया है, ठीक है। फिर चार को दो बार प्रयोग किया गया है, फिर पाँच भी दो बार प्रयोग किया गया है और छः एक बार प्रयोग किया गया है। अब क्या निकालना है, माध्यिका निकालना है। तो बीच वाला संख्या नौ संख्या है, तो चार संख्या इधर काट देंगे, चार संख्या इधर काट देंगे, तो बीच में क्या आ गया चार, तो जो माध्यिका आएगा वो चार आएगा। यहाँ पे माध्यिका चार दिया गया ना, तो औसत बाकी माध्य निकालना है तो इसका मतलब औसत निकालना है, तो औसत भी निकाल सकते हैं, टोटल योग बटा टोटल संख्या। तो पहले जो चीज़ निकालने में सुविधा वो निकाल लेंगे, अगर एक ही ऑप्शन मिला है तो वो आंसर टिक आउट करके निकल जाएंगे आगे। दो सौ पच्चीस पे आते हैं, three x plus y into two x minus three y. तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये थ्री एक्स इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ये थ्री एक्स इससे मल्टीप्लाई करेंगे। अगर थ्री एक्स इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर थ्री एक्स इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस नाइन एक्स वाई, अब फिर क्या करेंगे, ये y से इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे, ये y से इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे। अगर ये y से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स वाई, और ये y से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री वाई स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा six x square minus nine x y plus two x y, तो माइनस सेवन एक्स वाई और minus three y square, minus three y square, यानी इसका जो आंसर होगा वो कौन हो जाएगा, माइनस थ्री वाई स्क्वायर। ये दोनों ऑप्शन तो ख़त्म हो गए ना, ये और माइनस सेवन एक्स वाई, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट आते हैं, पंद्रह आदमी एक काम को तीस दिन में करता है तो नौ आदमी उस काम को कितने दिन में करेगा। तो हम लोग एम वन गुने डी वन बराबर एम टू गुने डी टू फार्मूला से निकाल सकते हैं। तो एम वन कितना है पंद्रह गुने तीस बराबर एम टू कितना नौ गुने डी टू एक्स मान लेते हैं, यानी पंद्रह या पैंतालीस यानी साढ़े चार सौ बराबर नौ एक्स, तो नौ पंचे पैंतालीस तो एक्स बराबर पचास दिन। इसका जो आंसर होगा वो डी हो जाएगा, पचास दिन। एक निश्चित धनराशि के समान साधारण ब्याज की दर से तीन वर्ष में बयासी सौ पचपन और पाँच वर्ष पर एक परिपक्वता का मूल्य जो है चौरानवे सौ पच्चीस रुपया है, तो ब्याज का दर ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ये जो बिरासी सौ पचपन रुपया दिया गया है ये क्या दिया गया है, तीन साल का अमाउंट दिया गया है। तो अमाउंट में क्या चीज़ शामिल रहता है, मूलधन भी शामिल रहता है और साथ साथ तीन साल का ब्याज भी शामिल होगा। अमाउंट में क्या क्या शामिल होगा, मूलधन भी और साथ साथ तीन साल का ब्याज भी। ये चौरानवे सौ जो पचपन रुपया है ये पाँच साल का अमाउंट दिया गया है और इसमें क्या क्या शामिल होगा, मूलधन भी शामिल होगा और पाँच साल का ब्याज भी शामिल होगा, मूलधन प्लस पाँच साल का ब्याज भी शामिल होगा। ठीक है, अगर हम इस, इस इक्वेशन में से इसको माइनस करेंगे तो मूलधन मूलधन कट जाएगा और पाँच साल के ब्याज में से तीन साल का ब्याज अगर माइनस होगा तो दो साल का जो ब्याज आ जाएगा, दो साल का ब्याज कितना आएगा, अगर चौरानवे सौ पचपन में से बिरासी सौ पचपन को माइनस करते हैं, चौरानवे सौ, ये चौरानवे सौ पच्चीस दिया गया, सॉरी चौरानवे सौ पच्चीस में से अगर बिरासी सौ पचपन को माइनस करते हैं तो पाँच, सॉरी यहाँ पे जीरो और बिरासी सौ पचपन को माइनस करते हैं ना तो सात ग्यारह सौ सत्तर आ जाएगा, यानी दो ईयर का जो ब्याज आएगा वो ग्यारह सौ सत्तर आ गया। तो एक ईयर का ब्याज कितना होगा, अगर हम दो से डिवाइड करेंगे यानी दो पंचे दस, पाँच सौ पचासी आ जाएगा एक साल का ब्याज। तो तीन साल का, अब हम क्या करते हैं, या तो इस इक्वेशन को ले लेंगे या तो इस इक्वेशन को ले लेंगे, दोनों में से किसी इक्वेशन को लेकर हम बना सकते हैं। अगर हम इसमें लेंगे तो तीन साल का हमको ब्याज निकालना पड़ेगा, तो तीन ईयर का जो ब्याज होगा वो कितना हो जाएगा, जब एक साल का ब्याज पाँच सौ पचासी तो तीन साल का ब्याज तीन सौ गुना करेंगे, पाँच छः पंद्रह और आठ एक चौबीस एक पच्चीस, पाँच छः पंद्रह दो सत्रह, सत्रह सौ पचपन तीन साल का ब्याज आ जाएगा।
जब तीन साल का ब्याज सत्रह सौ पचपन आ गया, अब हमारे पास सब कुछ आ गया। जैसे अगर हम बिरासी सौ पचपन में से सत्रह सौ पचपन यानी तीन साल का ब्याज को माइनस कर देंगे तो मूलधन बच जाएगा। तो मूलधन कितना आएगा, बिरासी सौ पचपन माइनस सत्रह सौ पचपन, बिरासी पचपन माइनस सत्रह पचपन यानी कितना आ जाएगा, डबल जीरो तो आएगा ही पैंसठ सौ, यानी पैंसठ सौ क्या आ जाएगा मूलधन, और ब्याज कितना है सत्रह सौ पचपन, और टाइम कितना है, समय तीन ईयर। तो दर निकाल सकते हैं, दर बराबर क्या होता है, ब्याज गुने सौ बटा मूलधन, मूलधन कितना पैंसठ सौ गुने समय तीन साल, तो पैंसठ सौ डबल जीरो डबल जीरो कट जाएगा, तीन से कितना बार में, तीन पंचे पंद्रह, तीन आठ चौबीस, तीन पाँच सौ पचासी बार में, तो छः से ये सॉरी पैंसठ से कितना नौ पंचे पैंतालीस है, नौ परसेंट, यानी जो दर होगा वो नौ परसेंट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट सवाल, cosec square theta plus two tan theta cot theta minus cot square theta. देखिए अगर ये सवाल लंबा रहता है तो हम क्या करते हैं, हम थीटा को कोई भी मान रख सकते थे, लेकिन जब ये लॉजिकली तुरंत बन रहा है, फार्मूला बेस्ड तुरंत बन रहा है, तब हम इसमें थीटा का मान नहीं रखेंगे, तब हम इसको वैसे ही सॉल्व कर लेंगे। जैसे cosec square theta minus cot square theta एक हो जाता है, उसके बाद tan theta into cot theta ये भी एक हो जाता है, तो दो गुने एक दो, तो ये दोनों मिलकर एक दे देगा, और ये दो, तो दो प्लस एक तीन, यानी इसका जो आंसर होगा वो तीन हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, P और Q की गति का अनुपात दो अनुपात तीन है, यानी P और Q का जो चाल का अनुपात है वो कितना है, दो अनुपात तीन है। यदि तीन घंटा में Q 360 kilometre जाता है तो Q का चाल निकाल सकते हैं, चाल बराबर दूरी बटा समय, तीन सौ सात बटा तीन यानी एक सौ बीस, Q का चाल आ गया, और Q का चाल अनुपात में तीन है, वास्तव में एक सौ बीस, यानी तीन का वैल्यू एक सौ बीस, एक का वैल्यू चालीस, तो P का चाल पूछा तो P का चाल अनुपात में दो है, तो दो का वैल्यू चालीस दूना अस्सी, यानी इसका मतलब जो P का चाल होगा वो अस्सी किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। नेक्स्ट, यदि ढाई किलो सब्जी का जो वजन है वो एक सौ बीस रुपया है, तो एक किलो सब्जी का जो वजन होगा एक सौ बीस बट्टा टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। ढाई किलो सब्जी का अगर मूल्य एक सौ बीस रुपया है तो एक किलो सब्जी का मूल्य कितना होगा, एक सौ बीस बट्टा टू पॉइंट फाइव, लेकिन एक किलो का तीन चौथाई का ही मूल्य निकालना है, तो इसका मतलब हम तीन चौथाई से इसको गुना कर देंगे तीन बटा चार से, तो ये यहाँ पे दशमलव हटाएंगे तो यहाँ जीरो आएगा, तो पच्चीस से काटेंगे तो पच्चीस चौका सौ, पच्चीस अठे दो सौ, यानी चार से बारह बार में तो बारह तीन छत्तीस इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर।
नेक्स्ट सवाल देखते हैं, इस समूह का समुच्चय का मानक विचलन क्या होगा। इससे पहले भी वीडियो में मानक विचलन हम लोग बता चुके हैं। तो अगर मानक विचलन निकालना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, औसत निकालते हैं। तो औसत निकालने के लिए टोटल योग बटा टोटल संख्या दस, दस बीस, दस तीस, दस चालीस, दस पचास, ग्यारह नौ बीस, पचास बीस सत्तर, ग्यारह नौ बीस, सत्तर बीस नब्बे। टोटल योग नब्बे आ गया। और टोटल संख्या कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो इसको नौ से अगर डिवाइड करेंगे तो औसत दस आ गया। जब औसत दस आ जाए तब हम लोग मानक विचलन कैसे निकालते हैं, अंडर रूट औसत में से सब संख्या को घटा के स्क्वायर करेंगे। दस में से अगर हम दस को घटाएंगे तो जीरो का स्क्वायर नहीं लिखते हैं, फिर इसमें दस में से दस को घटाएं तो जीरो का स्क्वायर नहीं लिखते हैं। दस में से अगर हम नौ घटाएंगे तो एक, एक का स्क्वायर प्लस यहाँ भी दस में से दस घटाएंगे तो जीरो आ जाएगा, यहाँ भी जीरो आ जाएगा। दस में से ग्यारह घटाएंगे तो एक का स्क्वायर, फिर दस में से ग्यारह घटाएंगे तो यहाँ भी एक का स्क्वायर, फिर दस में से नौ घटाएंगे तो यहाँ भी एक का स्क्वायर। निगेटिव को इसलिए इग्नोर कर रहे हैं क्योंकि स्क्वायर करने के बाद वो निगेटिव पॉजिटिव में ही बन जाएगा। डिवाइड बाय टोटल कितना संख्या होगा, नौ, तो नौ से डिवाइड कर देंगे तो ऊपर कितना आ जाएगा चार और नीचे नौ, चार बट्टा नौ कितना आ जाएगा दो बट्टा तीन, यानी इसका जो आंसर होगा वो दो बट्टा तीन। ये सवाल हो चुका है। चार आठ सात और चौदह का चतुर्थानुपाती, यानी चार दूना आठ दिया गया है यहाँ पे, तो सात दूना चौदह हो जाएगा यहाँ पे। या फिर ऐसे भी निकाल सकते हैं जैसे चार बट्टा आठ बराबर सात बट्टा चतुर्थानुपाती को एक्स मान लेंगे, तो चार से दो बार में तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा सात दूना चौदह। पाई चार्ट में एक कक्षा में छात्रों को पसंद दर्शाता है, इसमें से भौतिक विषय के सेक्टर कोण का ज्ञात कीजिए। देखिए अगर ये टोटल जो होगा वो टोटल कितना डिग्री का हो जाएगा, तीन सौ साठ डिग्री का हो जाएगा। ठीक है, जब ये भौतिक में पच्चीस परसेंट दिया गया, यानी पच्चीस दिया गया कितना में, सौ में, प्रतिशत सौ में होता है, तो पच्चीस दिया गया है सौ में, तो तीन सौ साठ में कितना होगा, तीन सौ साठ से गुना करके निकाल सकते हैं, पच्चीस से चार बार में, चार से नब्बे बार में, तो यानी जो होगा वो नब्बे डिग्री का कोण हो जाएगा। तो आज का सेशन यही समाप्त होता है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.